हर एक जन जैसा मन में ठाने वैसा ही दान करे, ना कुड़कुड़ के और ना दबाव में, क्योंकि परमेश्वर हर्ष से देने वाले से। ये आयत घर जाके पढ़ लेना। चक्कर क्या है? हम अपने फाइनेंसेस प्लान नहीं करते। कितने लोगों ने आज अपने पैसे प्लान किए हुए हैं? पैसा है ही नहीं साडे कोल, प्लान की करना है? प्लानिंग तो तां होंदी है जब पैसा हो। जो चीज है नहीं उसकी प्लानिंग कैसे करें? नीति वचन तेरह का सोलह खोल।
ਹਰ ਸਿਆਣਾ ਪੁਰਸ਼ ਬੁੱਧ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੂਰਖ ਆਪਣੀ ਮੂਰਖਤਾਈ ਨੂੰ ਫੈਲਾਉਂਦਾ ਹੈ।
क्या मूर्ख किसको फैलाता है?
ਮੂਰਖਤਾਈ ਨੂੰ।
सियाना पुरुष, जिन्ने सियाਣੇ ने वो एक बार आमीन बोलो। दो ही आवाज आई, बाकी ਨਿਆਣੇ हैं। ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸੋਚਦਾ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਿਆਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਆਇੰਦਾ ਦੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿੰਨੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਆਮੀਨ ਬੋਲੋ। सियाना पुरुष सियानी बातें करता है। सुनिएगा, मेरे घर में दस हजार रुपए आते हैं, आते हैं। पहली बात यह सुनिए, जब सुलेमान ने मंदिर बनाना चालू किया था उसकी जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी। परमेश्वर से उसने प्रार्थना की, इज़राइल मिस्र देश से डबल हो गया। समझे? परमेश्वर ने जब मन, ये मिलाप वाला तंबू जंगल के बीच में बनाया था तो उसके अंदर सोना, चांदी, पीतल, मेड़ के खाल, ये सारी चीजें लगाई हुई थी। क्या परमेश्वर को पता नहीं था ये इन लोगों से कैसे ले लूं, ये तो बेचारे खुद इनके पास घर नहीं है, मेरे लिए भवन कितना बनाएँगे? परमेश्वर से, परमेश्वर ने फिर भी उनसे मांगा, क्यों? कि तुम दोगे। Bible बताती है blessed is the man who gives, जो देता है वो हमेशा आशीषित है। मगर हमारे दिमाग में क्या है, साबी की जेब से क्या निकालूं, तबला, यार साबी तबला दे दे यार, मैं सीखना। अच्छा, अभिषेक की जेब से क्या निकालूं, चश्मा, यार मैंने ना शादी में जाना, चश्मा दे दे यार, या एक दिन के लिए। ओ, उसकी जेब से क्या निकालूं, मोटरसाइकिल, ओ मोटरसाइकिल दे यार, वीर नहीं है तू मेरा। पास्टर जी आज मेरे पेट च पीड़ हो गई, जरा सौ रुपए देना, दवाई के लिए भी पैसे नहीं है। कब वापस करेगा? दस तारीख को। कौन सी दस? दो हजार बाईस, तेईस, चौबीस। वो दस तारीख आती नहीं है, क्योंकि हम ब्लेसेड इज द मैन, जो देता है वो आशीषित है, जो लेता है उसका उल्टा लगा लो।
उसका उल्टा, तानू हाडी मजबूरियां नहीं पता, मजबूर तुसी ऐसे हो क्योंकि आप वचन के समय सोते हो, वचन खाते नहीं हो। सुनिएगा, विश्वास वाला जो आदमी होता है ना, वो अपना समय प्लान कर लेता है। दस हजार आपके घर में आ रहे हैं, फर्ज कीजिए दस हजार आ रहे हैं, दस हजार आपके घर में आ रहे हैं, आमीन बोलो एक बार। नहीं भी आ रहे तो आ जाएंगे। आपके पास दो बच्चे हैं जिनको स्कूल जाना है, एक बीवी है जिसको बंठन के मायके जाना है, एक आप हो, आपकी मोटरसाइकिल है उसके अंदर तेल भी डलना है, बिजली भी जाना है, राशन। दस हजार की कीमत कुछ नहीं होती आजकल की तारीख में, मगर मैं फिर भी बताता हूं, उससे भी आप काम चला सकते हैं। सबसे पहला हिस्सा हजार रुपया, खुदावंद हालेलुया, तूने मेरे को इस लायक बनाया, मैं जीरो पे था, मैं दस हजार पे आया, ये ले नौ हजार बच गए। कितने लोग अपने घर में डॉक्टरों को पैसे खिलाते हैं? कमाते तुम हो, खाते डॉक्टर हैं। हाँ जी, अभी हाथ नहीं उठेंगे, ये करके देखो, तुम्हारा पैसा डॉक्टर नहीं खाएगा। प्लान करेंगे, ये नौ हजार है ना, अब नौ हजार से what is it, I forget about it, I am just ending it. ये नौ हजार है मेरे हाथ में, तो हमने क्या करना है, एक स्टैश बनाना है, एक छोटा सा वो बनाना है गुल्लक घर के लिए, इमरजेंसी फंड, सौ रुपए डाल दिए। अब हमने क्या करना है, बच गए हमारे पास एटी नाइन हंड्रेड रुपीज, यानी उनासी सौ, हाँ उनासी सौ में से तीन सौ रुपए बुढ़ापे के लिए बैंक में डाल दिए, बच गए कितने, एटी सिक्स हंड्रेड। एटी सिक्स हंड्रेड में से हम क्या करेंगे, एक महीने हम अनाज ले लेंगे। जैसी डील चलती है वैसे काम करो। एटी सिक्स हंड्रेड बच गए, छियासी सौ, छियासी सौ में से मैंने बजट बनाया कि मैंने पांच हजार रुपए में महीना चलाना, बाकी तीन हजार हमने अलग रख दिए। पांच हजार रुपए में हम सौदा लाने लग गए, ठीक है। मगर अचानक से शन्नों की शादी आ जाती है, उसमें सबको सूट चाहिए होता है। यह भी हमारी बेवकूफी है, हर महीने एक आदमी अपना एक कपड़ा खरीदता रहे, चाहे शन्नों की शादी आए या ना आए। आपके पास दो जोड़ी कपड़े होने चाहिए, अचानक से आपके ऊपर प्रेशर नहीं आएगा। ये सब प्लानिंग है, बुद्धि का काम है। जिस दिन आ गए उस दिन हमने खा पी के फुर।
आपने अपना बजट बनाया है, छह हजार रुपए में हमने घर चलाना है, दो हजार बचाने का टारगेट है, सब लोग मेहनत कर रहे हैं दो हजार बचाने के लिए। महीने के आखिर में हजार डेढ़ हजार बची जाएँगे आपके। नहीं पास्टर रुकते नहीं, रुकते क्यों नहीं? क्योंकि सबसे पहला काम तो आपने किया नहीं। मेरी तनख्वाह बड़ी घट है, तू पाके तो देख, तू पाके देख। दूसरी सेवकाइयों में दशमांश काटने के बाद पैसे देते हैं। मैंने कभी चर्च स्टाफ का दशमांश नहीं काटा। मालूम है क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ वो अपने हाथ से दें, हाथ से दें, ताकि वो आशीषों को देखें। प्लानिंग करो, खर्चे की प्लानिंग करो, रिटायरमेंट की प्लानिंग करो। इंश्योरेंस, कितनों के इंश्योरेंस है यहाँ पे? एक का भी नहीं। ओ तेरा तो कंपनी ने किया, हुण हाथ खड़ करा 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 लेफ्ट वाला, ओदा किसने इंश्योरेंस खरीदा आज तक? जे तानू कुछ हो गया फिर ताडे परिवार दा की होना? जैसे हम पल रहे हैं बाकी भी पल जाएँगे हवा में। कितने लोगों के पास मेडिकल इंश्योरेंस है? एक के पास भी नहीं, एक के पास, दो के पास। सोचा ही नहीं, हम कभी बीमार ही नहीं पड़ सकते, वैसे हम डॉक्टरों के चक्कर काटते हैं। बुद्धि, अपनी मुसीबतों को प्लान करना सीखो। जोसेफ मिस्र को सबसे ऊपर क्यों लेकर गया? जब उसके पास आशीषें आ रही थी, उसने सारी आशीषें खा नहीं ली। सात साल भरपूरी के थे और सात साल अकाल के थे। वो जो सात साल भरपूरी के थे उसने भरपाई कर ली, और जब अकाल आया मिस्र सबसे ऊँचा देश हो गया। जब आपकी भरपूरी आती है तो सिकी कर दो, party all night, party all night, ये, और उसके बाद मांगते फिरिए, डीजे चला के नाच लिए शादी में, और उसके बाद कर्जा उतार दो। क्यों हम प्लान नहीं कर सकते? शादी है ना, कौन सी शादी खड़े पांव हो जाती है? आए घुसे लड़की लेके हम जा ही रहे, नहीं नहीं छोड़ेंगे नहीं तुम्हारी लड़की को हम। भाई ऐसे आदमी चाहिए नहीं हमें भाई। साल भर के बाद आओ, इज्जत से, पकौड़ी चाय पे नहीं भेजूँगा, खाने के साथ भेजूँगा, साल भर के बाद आओ, ले जाओ ले जाओ ले जाओ। ए ऐसा नहीं होता सिस्टम, हमें प्लान करने दो, प्लानिंग के साथ जाएँगे, साल भर दो हम तैयारी करेंगे, सारे काम हमने खड़े पांव ही करने। मुसीबत फोन करके आएगी, सर मैं ना, मैं हार्ट अटैक बोल रहा हूं, मैं आपके घर आना चाहता हूं, कैन आई कम इन? आप तैयार क्यों नहीं है?
चर्च में ये सब बातें नहीं सिखाते, ओ हाथ उठाओ चंगे हो जाओ, बुद्धि लगाओ। चर्च में बुद्धि की बातें होनी चाहिए। आपका पैसा आप कहां लगा रहे हो, किसके पीछे जा रहा है, कहां जा रहा है, कौन देख रहा है। आज मैं ना दस लाख कमा लिए, तेरी कमाई कितनी हुई? नहीं वो हिसाब नहीं। मैं तेरी कमाई कितनी हुई जो तूने अपने बैंक में डाले, वो नहीं पता, वो ना पूछो। नहीं दस लाख आ गए मेरी जेब में आ गए, तेरी जेब में कितना बचा? बिस्को बिजनेस बोलते हैं वो। कुछ दिन एक, एक हमारा जवान भाई था, मैंने पूछा कितने का ठेका हुआ? क्या मेरा ठेका निकालने के बाद भी दस हजार बचेंगे, मेरी सैलरी निकालने के बाद भी दस हजार बचेंगे। इसको बोलते बिजनेस। यहूदियों से सीखो धंधा कैसे करते हैं। जब वो काम करते हैं ना, वो काम करते हैं, वो बकवास नहीं करते। इसीलिए वो सारी दुनिया, इतना सा देश सारी दुनिया का राजा है, इतना सा देश एक रेगिस्तान सारी दुनिया में फ्रूट बेचता है, तुम तक तो पहुंचता भी नहीं है, बंबई चेन्नई तक सारा गायब हो जाता है। क्योंकि जब उनको बिजनेस करना आता है, उनको मालूम है कितना पैसा कहां जा रहा है, कैसे जा रहा है। आपको आपके घर में पता होना चाहिए क्या पैसा कहां जा रहा है, आपके हिसाब होना चाहिए उंगलियों पे। हम कभी करते ही नहीं, डर डर डर, उससे तुम्हारा क्या सॉल्व हो रहा है। आखिरी आयत पढ़ेंगे और इसके नीति वचन इक्कीस का पांच। कामकाजी की कल्पनाओं से केवल लाभ होता है, परंतु उतावली करने वाले को केवल घटी होती है। अमीर बनने में उतावली ना करो, समय लगाओ, टाइम दो, पैसा टिकेगा। दूसरी चीज, बिना प्लानिंग के कोई काम ना करो, खड़े पांव कोई काम ना करो, खासकर शादी। बाइबल बताती है घर बनाने से पहले कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट का पता होना चाहिए, नहीं तो आपका मजाक बन जाता है। ये बाइबल की आयतें हैं। ये जो प्लानिंग है, फाइनेंशियल प्लानिंग, ये कोई हवा में नहीं आई, ये बाइबल का सब्जेक्ट है। यीशु मसीह अपने सारे चमत्कार मार्केट में क्यों करता रहा? क्योंकि उसको मालूम था मार्केट में आशीष है। ये प्रचार आपको सुनने को नहीं मिलेंगे क्योंकि कोई ऐसे सोचता नहीं, मैं शायद ऐसे ही सोचता हूं, क्योंकि पैसा बाइबल की आशीष है। वो केवल आशीष नहीं है, वो बाइबल की आशीष है, वो मुझे गिफ्ट है प्रभु की तरफ से।
अगर कोई चीज आपको जल्दी बोलने के लिए कह रहा है, जल्दी करने के लिए कह रहा है, तो आज उसको हम धुड़केंगे। आज ही चाहिए मुझे, आज ही मेरे घर में फ्रिज चाहिए, आज ही मेरे घर में मुझे टीवी चाहिए, आज ही मेरे घर में मुझे ये चाहिए। कितने लोग इस आदत से परेशान हैं? हर आंखें बंद रहें। मैं जानता हूं ये एक शराब का काम है। आज ही मेरे को आज चाहिए, आज अभी। वो बच्चा है, वो अभी बोल सकता है, उसको दूध चाहिए, उसको अपना सूसू पोटी करना है, वो उसको बोल सकता है। आप नहीं बोल सकते, आप सियाने हैं। आपको चीजें प्लान करनी है। कितने लोगों ने अपनी जिंदगियां प्लान की हुई हैं यहां पर? कितने साल में रिटायर होना चाहते हो? रिटायर ये क्या होता है? कभी ना कभी तो तुम्हारे घुटने जवाब देंगे ही, कभी ना कभी तो तुम बोरी उठाना सब बंद करोगे ना, उसको रिटायरमेंट बोलते हैं। कब करोगे? आज तक हमने सोचा ही नहीं। आज सोचो, प्लानिंग करो, सोचो, प्लानिंग करो। मैं, मैं सब आंखें झुकी रहें, बंद रहें, परमेश्वर की ओर देखिए। मैं खास तौर पे बोलना देखना चाहता हूं कि कितने लोग जल्दीबाजी मचाते हैं पैसे के डिसीजंस को लेकर। हाथ दिखाइए जरा। आज ही चाहिए, अभी करना है। दिखा दो, दिखा दो, दिखा दो, पता है मुझे। ये कन्फेशंस आपको शायद बचा लें, ये मेरे लिए नहीं है, ये शायद परमेश्वर के सामने आप कह रहे हो कि खुदा ये गुनाह है। सपने देखना गुनाह नहीं है, अपने घर को अच्छा देखना गुनाह नहीं है। गुनाह ये है कि आप अपने समय से पहले अपने आप को देखना चाहते हैं। आज ही पेड़ लगाया, कल ही हम फल खाएंगे। आज ही बोया है, कल ही हम काटना चाहते हैं। मेरे को, मैं, मैं गरीबी का एडवोकेट नहीं हूं। परमेश्वर ने आपको बहुतायत का जीवन दिया है, आप अमीर होने के लिए बुलाए गए हैं, मगर ये गलतियां हमारी हमारे को उसी साइकिल में डालती रहती हैं, उसी फॉल्स सिस्टम में डालती रहती हैं। हमने पहले प्लान नहीं किया, हमने प्लानिंग ही नहीं की कि हमें कपड़े चाहिए। सर्दियां आ गई, सर्दियों के कपड़े आज खरीदो ना, अभी खरीदो, आपको सर्दियों के कपड़े सस्ते मिलेंगे। अभी क्यों नहीं खरीदते? जो जैकेट 1200 की मिलती है अभी 600 में मिलेगी, अभी क्यों नहीं खरीदते? जब भरी सर्दियां आ जाएंगी तब खरीदने लगेंगे। बेवकूफ कौन है? बेचने वाला अपना कमा गया, आप बेवकूफ हैं। वो कपड़े वाले भी आ जाएं, वो मैं तुम्हारा धंधा नहीं बंद कर रहा, आज सेल है, सेल है, कहीं पे सेल है, चले जाओ। मगर क्यों नहीं करते?
जब हमारे घर में शादी की दौड़ हुई, उधर से लाख रुपए पकड़े, उधर से दो लाख रुपए पकड़े, उधर से तीन लाख रुपए पकड़े, हम छह लाख के नीचे। पहले से क्यों नहीं प्लान करते? हमने अपने बच्चे को डॉक्टरेट पढ़ाना है, पहले से प्लान करो ना, जब से वो दो साल की है, सौ रुपए उसके गुल्लक में डालो ना हर महीने, किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। करिए ये सारे काम, बचते नहीं है। दान डालो, दशमांश डालो, बचेगा। परमेश्वर किसी को नहीं छोड़ता। अगर आपका दिल सही है, आपने अपने श्रापों को अपने ऊपर से हटाया। अगली बार मैं फाइनेंशियल प्लानिंग को वचन से और गहराई से समझाना चाहता हूं ताकि हम इस श्राप से हटें। कुछ श्राप हमने अपने ऊपर लिए हुए हैं, पैसों के कुछ श्राप जो मैंने बताया अभी, आज हम उनको तोड़ें यीशु के नाम में, उनको हम तोड़ें। जितने लोग आज financial curses से आजादी चाहते हैं, वो चाहते हैं कि पवित्र आत्मा आज उनको छुए और आजाद करे, ये समय रहेगा कि आप अपनी जगहों के ऊपर खड़े हो जाएं। हमारे काम ऐसे ना हो कि हम अविश्वासी के जैसे हों। हम मुहैया कराने वाले परमेश्वर यहोवा यिरे को जानते हैं। भजन संहिता तेईस यूँ कहती है कि मैं यहोवा मेरा अजाली है, मुझे किसी बात की घटी नहीं है। जब हम उस कमी के जरिए से जीने लगते हैं कि मेरे ऊपर कभी पूरा होना ही नहीं है, मेरा कभी पूरा नहीं पड़ेगा, ये एक शैतानिक युक्ति है। तुम्हारे पास जो कुछ है, आज तुम्हारे पास रोटी है, आशीषित हैं आप, घर पे छत है, कोई तुमसे पैसे मांगने नहीं आ रहा, क्या हम उसके लिए खुदा का शुक्रिया अदा कर सकते हैं? जो नहीं है हम उसको मांगते हैं, मगर जो है उसके लिए कभी शुक्रिया अदा नहीं किया। आपके पास आपका घर है, आमीन बोलिए, है मेरे पास। आज आपके घर के सामने कोई, कोई ये नहीं कहने आया कि लाओ मेरे पैसे दो, उसके लिए आप शुक्रिया अदा कर सकते हैं। मगर आज परमेश्वर से कहिए कि खुदावंद, ये जो चीजें जो हमको कमी में रहना सिखाती हैं कि मैं कमी की औलाद नहीं हूं, मैं कमी की औलाद नहीं हूं, मैं परमेश्वर की औलाद हूं। जो, जो मेंटालिटी है, ये, ये, ये गरीबी की मेंटालिटी जो है, मतलब यार आज ही मैंने खाना खा लेना है। कुछ लोगों को आपने देखा शादी में भर के खाते हैं, इसलिए नहीं कि उनकी पेट में जगह ज्यादा है, इसीलिए कि उनको लगता है कल नहीं मिलेगा। देखा है कभी आपने? वो मतलब उनके चिकन के अंबार, मतलब ऐसा लगता है कि लाशों के अंबार लगे और पाड़े जा रहे, पाड़े जा रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि कल नहीं मिलेगा। खा वो चार सौ ग्राम ही सकता है, उससे ज्यादा पेट में जगह नहीं है, मगर ये मेंटालिटी है।
इस मेंटालिटी, इसको गरीबी की मेंटालिटी बोलते हैं, जो परमेश्वर के जनों की नहीं है। यहोवा यिरे है, तुम्हारे मांगने से पहले देने वाला। आज इसको रिलीज करो, अपने स्पिरिट में लो कि यहोवा यिरे, कहिए उसको, यहोवा यिरे है, मेरे मांगने से पहले देने वाला परमेश्वर। परमेश्वर, जिस काम की मुझे जरूरत है तू देने वाला है, जिस आशीष की मुझे जरूरत है तू देने वाला है, तू यहोवा यिरे है। परमेश्वर जिस बातों की मुझे जरूरत है वो करने वाला है। खुदावंद, अपने मुंह से कन्फेशन कीजिए, अगर मेरे पैसे कभी भी मैंने किसी बाबे के पास जाकर इस्तेमाल किए, कभी भी उनकी दी हुई अंगूठियां पहनी, कभी भी पैसों का गलत इस्तेमाल किया, उसके लिए मैं माफी मांगता हूं। इस श्राप को आज आप मेरे और मेरे घराने से दूर करें। खुदावंद, अगर मेरे पुरखों में से किसी ने इन पैसों का गलत इस्तेमाल किया, किसी से गलत पैसे लिए, पैसों से गलत आराधना करी, तंत्र मंत्र किया, मैं उसके लिए माफी मांगता हूं। परमेश्वर मेरे हाथों को शुद्ध कर, अपने लहू से धो, मेरे पैसों को अपने लहू से धो, मुझे शुद्ध कर, मेरे पैसे मल्टीप्लाई हो यीशु मसीह के नाम में। मल्टीप्लाई करने के लिए मालूम है क्या करना है? अपने आपके हाथ में कुछ पैसे, आपके बटुए हैं, जिनको के, जिन्हों के हाथ में बटुए पकड़ो। सोच रहे सेकंड ऑफरिंग हो रही है, नहीं नहीं, मैं आज तक कभी कितनी नहीं, मैं दोबारा नहीं करने वाला हूं। जिनके हाथ में बटुए हैं, जिनके हाथ में पैसे हैं, कुछ लोग पैसे अंदर लुको के लाते हैं, कुछ लोग जेबों के अंदर रखते हैं, कुछ भी है। यीशु मसीह ने रोटी लिया और उसको उठाकर धन्यवाद किया और वो मल्टीप्लाई हुई, बहुगुणित हुआ, मल्टीप्लाई हुआ। आपके हाथ में जो कुछ भी है उसको पकड़िए और मल्टीप्लाई करने के लिए प्रार्थना करिए। इन पैसों को लीजिए। ये, ये जो छोटे-छोटे काम है, लोती, लोग की दंदी गटते हैं यहाँ पे, और फिर बाद में आके बोलेंगे हाडे कोल है नहीं। मैं जब लोगों को बोल रहा था प्रेयर डायरी बनाओ, तब भी वो दांत फाड़ रहे थे। आज देखो जिन्होंने बनाई वो आशीषित है। इंस्ट्रक्शंस जो पवित्र आत्मा देता है उसको कभी जोक में मत लेना। It is not a joke. ये जो छोटा सा काम हम परमेश्वर के लिए करते हैं ये आशीषित है।
यही पैसे हैं जो कल तुमको शायद रुला रहे होंगे। अभी दांत फाड़ सकते हैं। जिन लोगों के ऊपर कर्जे हैं, पूछो उनके ऊपर क्या प्रेशर है। सर्दी, गर्मी, धूप, काम करते हो नहीं करते? आठ आठ घंटे अपने खून को पानी की तरह बहाते हो कि नहीं बहाते? क्यों किसी ने पैसे उधार लिए थे? आज मैं तुम्हें तरीका बता रहा हूं उसमें से बाहर आने का, मगर दांत नहीं बंद हो रहे तुम्हारे। परमेश्वर के सामने बोलो कि परमेश्वर इस पैसे को आजाद करो, मुझे जरूरत है इसकी। ये श्राप इसके ऊपर से हटाए जाएं प्रभु यीशु के नाम में। प्रभु मुझे आज ब्लेस करिए। खुदावंद मैं थक गया हूं इन जगहों के ऊपर सर मार मार के, मेरे बस से नहीं हो रही, मेरे बल से नहीं पॉसिबल है, तू कर सकता है परमेश्वर। मैं आज तेरा बेटा हूं, मैं सब कुछ तेरे आगे दे देता हूं, मेरे पैसे को छुड़ा ले पिता, मुझे आशीषित कर ताकि मैं मल्टीप्लाई हो सकूं, मैं आपके चर्च के लिए आशीष बनूं, आपके लोगों के लिए आशीष बनूं। खुदावंद कोई मेरे मोहल्ले में भूखा ना सोए, कोई बिना इलाज के मारा ना जाए। परमेश्वर आज वो जो वो कुवत दे कि मैं आपके राज्य को बढ़ा सकूं। हालेलुया। ये पवित्र आत्मा को इनवाइट करिए। बाइबल यूं कहती है जो मुझ में है वो बढ़कर है उससे जो दुनिया में काम करता है। गरीबी दुनिया में काम करती है मगर अमीरी तुम्हारे अंदर काम कर रही है यीशु के नाम में। जो भी वाचाएं आपने परमेश्वर के साथ बानी है, जो भी सुखना तुसी सुखी है परमेश्वर दे सामने कि मैं ऐदा करना है, मैं ताडे घर च सेवा करनी है, मैं ऐदा करना है, मैं झाड़ू लगाना है, मैं पोछा लगाना है, उसको पूरी ईमानदारी से करिए। हालेलुया। आज छुटकारे की शाम है, शायद इसकी गवाहियां मैं आने वाले समय में सुनूंगा। जितने ऑनलाइन देख रहे हैं, मैं गवाहियां आपसे लूंगा यीशु के नाम में, क्योंकि आज छुटकारे की शाम है। हे राबास से निकलो यहां से, चलो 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 चलो, जाने दो इसको, जाने दो।
करता हूँ मैं तो
Get out, get out in the mighty name of Jesus. जा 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 जा, जाओ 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 यीशु के नाम में, जाओ यीशु के नाम में।
तेरी स्तुति और आराधना। मैं
तुझे कोई हक नहीं है यहां पर रुकने का। हर चीज जो इसको खिलाई हुई है वो यीशु के नाम से बाहर निकले। चल बाहर, बाहर जा, बाहर जा यीशु के नाम में।
भी
Father, we declare your fire over this woman. आपकी आग मांगते हैं इस औरत के ऊपर। हर शैतान की युक्तियां जलाई जाएं यीशु के नाम में। हर शैतान की युक्तियां इसी समय जलाई जाएं प्रभु यीशु के नाम में। चल छोड़, चल छोड़ इसको यीशु के नाम में। दीरा।